Hello Everyone, I am Ankit Kumar and I welcome you all to Education Circuit देखिए, आज हम Sports के ऐसे Top Most Current of Years के Questions कवर करेंगे जिनसे की Almost सब भी competitive examinations में question पूछे जाने के chances बहुत बहुत ज़ादा है और ये ऐसे set pattern के questions हैं जिनसे की हर बार examinations में questions जरूर पूछे जाते हैं जो भी questions हम कवर करेंगे एक भी question irrelevant नहीं होगा सभी questions very very important होगे तो आप सभी questions को अच्छे से ध्यान से समझे और मैं बड़े confidence के साथ मैं आपको बोल रहा हम कि यदि आप अच्छे से समझते हैं So you will definitely get questions from that video in your examinations ओल्राइट चलिए शुरू करते हैं देखिए पहला question है Who has won the Man's T20 Player of the Year Award 2020 यानि की 2020 में T20 Cricket में Player of the Year का अवोर्ड किस खलाडी को दिया गया है ओल्राइट तो ये अवोर्ड दिया गया है New Zealand के Middle Order के Top Class बल्लेबाज Rose Taylor को यह है Rose Taylor और ये एक बहुत ही जबरजस्त खलाडी है बहुत ही कमाल की performance रहती है इनकी तीनों ही formats में T20, Test Cricket और One Day यानि की ODI Cricket में यह बहुत ही important question है आप इसको अच्छे से याद कर लीजिए Next question है Which is also very very important Who has been given Best Cricketer of the Year Award 2019 यानि की 2020 में Best Cricketer of the Year का जो अवोर्ड दिया गया है जो की पिछले एक साल की performance को जज़ करके तब दिया जाता है तो यह award किस खिलाडी को दिया गया है तो यह award दिया गया है England के All-Rounder Ben Stocks को और यह भी बहुत ही कमाल के खिलाडी है इनका सभी 4 minutes में बहुत अच्छा performance रहता है यह बहुत ही अच्छे बले बाज हैं बहुत ही अच्छे गैंबाज हैं और एक बहुत ही अच्छे फिल्डर हैं और England को 2019 का ODI World Cup जिताने में इनकी बहुत बड़ी भूमी का थी His Ben Stocks Next question is Who has won prestigious Sir Richard Hadley Medal 2020 in cricket यानि की Sir Richard Hadley Medal 2020 जो की cricket में New Zealand में दिया जाता है New Zealand के players के लिए तो ये अवोर्ड 2020 के लिए किस खिलाडी को दिया गया है देखिए Richard Hadley New Zealand के बहुत ही महान खिलाडी रहे हैं तो उनके नाम पर ये अवोर्ड दिया जाता है और ये अवोर्ड भी New Zealand के Middle Order के Top Class बलेबाज Rose Taylor को दिया गया है तो आप इन अवोर्ड से ही इस बात का अंदाजा लगा सकते हैं कि इस खिलाडी का लेवल क्या है तो देखिए इनको दो अवोर्ड दिये गये हैं एक तो New Zealand का Sir Richard Hadley Award 2020 और एक T20 Players of the Year जो की International Award होता है तो ये दो अवोर्ड रोस टेलर को 2020 में दिये गये हैं और बोथ हार वेरी वेरी इंपोर्टेंट और वेरी प्रॉन तो बी आस्ट इन एक्जामिनेशन और वन अप्डेट फोर यू कॉंप्टिटिव एक्जामिनेशन के लिए जो टॉप मोस्ट करेंट अफेर्स के टॉपिक होते हैं जैसे की ओसकर आवोर्ट्स, ग्रेमी आवोर्ट्स, भारत रतन, खेल रतन, मिस वर्ल्ड, मिस यूनिवर्स, इर्सेक्टरा इन सभी टॉपिक्स पर हम वीडियोज अल्रेडी बना चुके हैं यदि वो आपने अभी तक नहीं देखी हैं तो आप प्लीज जरूर देखिए, ये टॉपिक्स बहुत ज़्यदा इंपोर्टेंट हैं इनसे हर बार क्वेशन्स, एक्जामिनेशन्स में पूछे जाते हैं और इन वीडियोज का लिंक उपर आई बटन में यानि की फॉर्मुला वन जो रेस होती है उसकी जो 2020 की सीजन ओपनिंग रेस थी जो की ऑस्टेलिया में कंड़क्ट कराए गई थी जिसका नाम है ऑस्टेलियन ग्रांड प्रिक्स तो ये किसने जीती है? तो ये रेस जीती है फिल्लैंड के वलतेरी बोतास ने ये है मिस्टर वलतेरी बोतास और ये मर्सेडीज की तरफ से यानि की मर्सेडीज की कार यूज करते हैं वाइल रेसिंग देखिए ये क्वेशन बहुत जादा इंपोर्टेंट है और आपके लिए एक बहुत ही इंपोर्टेंट क्वेशन है विच इस सेबेस्टियन वीटल और लुइस हैमिल्टन ये दोनों रेसर किस कंट्री से बिलोंग करते हैं और कौन सी ब्रांट की कार इस्तेमाल करते हैं ये आपको कमेंट बोक्स में लिखके बताना है और देखो जो भी मैं क्वेशन आप से एक्स्ट्रा पूछ रहा हूँ ये वो क्वेशन हैं जो की एक्जामनेशन में पूछे जाते हैं तो आपको ये क्वेशन साथ की साथ जरूर तयार करते रहना चाहिए चलिए नेक्स्ट कुशन देखते हैं नेक्स्ट वेरी इंपोटेंट कुशन इस यानि की 2023 का FIFA Women's World Cup किस कंट्री में होस्ट किया जाएगा तो 2023 का FIFA Women's World Cup निउजिलेंड और ऑस्टेलिया में कंबाइंडली कंड़क्ट कराया जाएगा यह दोनों कंट्रीज इस टूर्नमेंट को होस्ट करेंगी यह क्वेशन काफी जादा important है क्योंकि इस टाइप पे जो questions होते है लाइग दोहजार चोबिस में ओलम्पिक गेम्स कौन सी कंट्री होस्ट करेगी तो इस टाइप के बड़े टूर्नमेंट के जो venue होते हैं, वो बहुत ज़्यादा important होते हैं, इनके examinations में पूछे जाने के chances बहुत बहुत ज़्यादा होते हैं, अक्सर ये questions पूछे जाते हैं, alright, next question is, which is very very important which state will host fourth edition of Kelo India Youth Games 2021 यानि कि Kelo India Youth Games जो कि 2021 में conduct कराए जाएंगे, जो कि इनका fourth edition होगा, ये इंडिया के किस state के द्वारा host किये जाएंगे, तो Kelo India Youth Games 2021 का fourth edition host किया जाएगा, हरियाना के पंचकुला शहर में, alright और आपके लिए एक very important question है, which is, Kelo India Youth Games, जो कि 2020 में conduct कराए गए हैं, जो कि इनका third edition था, ये किस state में और किस city में conduct कराए गए थे, ये आपको comment box में लिखके बताना है, ये question इसी के साथ का question है, और इसी के बराबर important है, और आपको ये भी बताना है कि 2020 के Kelo India Youth Games में किस state ने top किया है, यानि कि किस state ने सबसे ज़्यादा gold medals जीते हैं, और राइट चलिए next question देखते हैं, next question is which is also very very important what is the name of the national anti-doping agency's first mobile app, देखिए ministry of sports ने हाल ही में एक app launch किया है, तो उस app का क्या नाम है, और राइट तो देखिए इस app का नाम है NADA app और NADA की full form है national anti-doping agency और राइट, देखिए ये app बहुत ज़्यादा important है, especially for athletes, और ये app athletes और ministry of sports के बीच में जो gap है, उसको bridge up करेगा, यानि कि sports ministry और athletes के बीच में communication provide करवाएगा और इस app का मुख्य उदेश ये है, जो drugs हैं, जो कि prohibited हैं by international sports organizations, तो उनके बारे में athletes को ये awareness, ये updates मिलती रहें, कि इस drug पर band लगेगा तो किसी भी athlete को ये drug इस्तिमाल नहीं करनी चाहिए, अक्सर क्या होता है, कि athletes को ये पता नहीं होता है कि इस drugs पर band लगता है और जब वो high level पर जाते हैं, perform करने के लिए, जब उनकी वहाँ पर testing होती है तब उनको ये पता चलता है कि इस drug पर band लगा हुआ है और उसकी वज़े से उनका career effect होता है कई बार क्या होता है, कि जो players normally drugs इस्तिमाल करते हैं उसमें भी उन drugs की कुछ मात्राएं होती हैं जो कि sports के field में band हैं तो इन सभी के बारे में athletes को aware करने के लिए app बनाया गया है और लाइट, so it is very important देखिए next question है which is very very important जोशना चिनपा who has got 10th ranking in the world women's ranking is associated with which sports यानि कि जोशना चिनपा जिनकी की पूरे world में 10th ranking रही है तो ये किस game से associate करती है यानि कि ये कौन सा game खेलती है जिसमें की rank 10th रही है और लाइट, तो ये खेल है squires, और देखिए question important इसलिए है, क्योंकि इंडिया में बहुत सारे लोगों को तो ये भी पता नहीं होगा कि squires कोई game होता है और इस game में हमारे देश की कोई लड़की international level पर top 10 में आ रही है और 10th rank लेकर आ रही है, so that's why this question is very very important और आपको ये पता होना चाहिए, okay next question is tour de France is related to which sports यानि कि tour de France एक race होती है, ये किस sport से related है, तो ये race cycling से related है, यानि कि bicycle racing, और ये primarily France में होती है, और France से start होके ये बाकी के कुछ countries में भी जाती है all right, काफी लंबी ये, किस बाइश दिन की race होती है, okay, और इसको पहली बार 19.3 में organize कराये गया था, ये question भी काफी important है, ये किसी भी examination में आ सकता है, next question is which is very very important who has been recommended by All India Football Federation यानि कि AIFF for Padma Shri Award यानि कि Padma Shri Award जो कि India का fourth highest civilian award है, इसके लिए All India Football Federation के दुआरा किस खिलाडी को मनोनीत यानि की नामांकित किया गया है all right, तो ये हैं I.M. Vijayan, ये है Mr. I.M. Vijayan और ये football के player रहे हैं इनका football के field में इंडिया की तरफ से काफी बड़ा योगदान रहा है और देखी ये award काफी important होता है ये इंडिया का fourth highest civilian award होता है पहले number पर भारत रतन होता है दूसरे number पर पदम विभूशन then पदम भूशन and then पदम स्री तो ये था sports से related top 10 most important current affairs का part 1, इसका part 2 हम जल्दी ही लेके आएंगे तो जिससे की आपका part 2 मिस ना हो उसके लिए आप subscribe button पर click कर दीजिए और bell icon पर भी click कर दीजिए और यदि ये information आपको valuable लगी हो तो like और share जरूर कीजिए and all the best for your examinations and that's all for today, bye bye